हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारा हूँ कि कैसे आप अपने मोटरोला G22 एंडूइट माइल फोन में आप जो है अपने होट स्पोर्ट की सिक्योर्टी को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं और इस सिक्योर्टी जो है डिसेबल करने के बाद कैसे काम करेगी आज की इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ तो चलिए आपर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने फोन में सैटिंग पेज ओपन कर लेना है इसके बाद आपको अगले पेज में वाइफाई होटी स्पो देखने को मिलता है सिक्यूरटी पर आपको इसे स्लेक्ट कर लेना है अब यहां पर जो है सेक्यूरटी का चोक्श्वर्ट सेलेक्ट कर लेना है यहां से वहाट चुका है तो इस तरीके से यह setting जो है आपकी disable हो जाती है hot spot की security अब मैं आपको जो यह बता देता हूं कि यह security जो है disable होने के बाद काम कैसे करती है तो जब भी आप अपने hot spot को कभी भी on करेंगे तो कोई भी unknown person या कोई भी आपका friend जो है आपके hot spot को use कर सकता है without password के ठीक है तो यहाँ पर जो है यह setting जो है disable करने के बाद security को disable करने के बाद यह setting जो है कुछ इस तरीके से काम करती है आपके Motorola G22 Android mobile phone में है अब मैं आपको इस setting को ढूंडने का इस shortcut तरीका आपको बता देता हूं आपके phone में आपको जो है setting page open करना है और सबसे उपर आपको जो है यह search setting का option दिखता है search setting पर आपको इससे select कर लेना है तो यहाँ पर आपको पूरा name यहाँ पर आपको पूरा type कर देना है वाइफाई hot spot ठीक है तो यहाँ पर जो नीचे की साइड यह option शो हो जाएगा वाइफाई hot spot का ठीक है तो यहाँ पर जब यह option शो होगा इससे select कर लेना है इसे होगा क्या कि आपका mobile phone आपको shortcut तरीके से वाइफाई hot spot की setting में लेकर आ जाएगा और इस setting पर आप किलिक करेंगे तो अगले ही पेज में आपको security का यह option देखने को मिल जाता है ठीक है तो इस तरीके से आप इस setting को shortcut तरीके से भी ढूंड सकते है अपने mobile phone में